साथियों, आज के इस क्लास में सामान्य विज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को देखेंगे और ये क्वेश्चंस आपके railway, ALP, technician, NTPC, group D, SSC, MTS, CGL, CHSL, CPO, SSC, GD, कोई भी स्टेट लेवल की पुलिस की एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चंस आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। मैंने 50 क्वेश्चंस बहुत ही सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिया है जो कि डायरेक्ट आपसे पूछे जाएंगे। तो बिना देरी किए हुए अपने इस क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखिएगा। ये जो उपकरण है, डिवाइस है पिक्नोमीटर, इससे क्या मापा जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है, तो याद रखिएगा घनत्व। साथियों, डेंसिटी जो होता है ना, डेंसिटी यानी घनत्व, तो घनत्व को मापने के लिए हम पिक्नोमीटर नामक एक डिवाइस उपकरण का प्रयोग करते हैं, तो करेक्ट आएगा घनत्व। अगला है, एम्पियर सेकंड किसका मात्रक है? काफी अच्छा क्वेश्चन है जो कि बहुत ज्यादा ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो देखिए, एम्पियर सेकंड की बात करें तो ये आवेश की मात्रा का मात्रक होता है। किसका? आवेश की मात्रा का। राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी, आवेश की मात्रा का। नेक्स्ट है, द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होता है, क्यों? तो देखिए, द्रव तापमापी की अपेक्षा जो गैस तापमापी होता है ये अधिक संवेदी होता है, क्योंकि गैस जो होता है ना, गैस की अगर बात करें हम तो गैस द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है, इसीलिए द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होता है, क्योंकि गैस द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन में आपसे पूछा ही जा रहा है कि लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है। आपने लैंप देखा होगा या लालटेन आपने देखा होगा, ठीक है, जिसमें तेल अंदर रहता है और बत्ती इस फीता की सहायता से यहाँ पर आपका लाइट जलता है जिससे रोशनी रोशनी होता है, ठीक है। तो ये जो तेल यहाँ पर है, यहाँ ऊपर किस माध्यम से जाता है उसको क्या कहते हैं? तो याद रखना इसका कारण है साथियों केशिकीय घटना, इसको कैपिलरी क्रिया भी बोलते हैं, याद रखना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बांध की दीवार यानी नींव आधार पर अधिक चौड़ी होती है क्यों? देखते हो ना, किसी भी डैम, कोई भी डैम होता है या बांध होता है जिसका दीवार होता है वह आधार पर अधिक चौड़ी होती है, क्यों? तो याद रखना करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, दाब को सहन कर सकती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, फुहारा किस सिद्धांत पर काम करता है? तो देखिए फुहारा की बात करें तो फुहारा जो होता है ये बर्नौली सिद्धांत पर काम करता है। राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी, बर्नौली सिद्धांत पर। अगला क्वेश्चन है, तड़ित किसके द्वारा उत्पन्न होती है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए तड़ित जो है ये विद्युत विसर्जन के कारण उत्पन्न होती है। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए, विद्युत विसर्जन। नेक्स्ट है, वायुयान खड़े लूप में हवाई करतब दिखा सकता है किसके कारण? तो भाई देखिए जो वायुयान होते हैं ना वो खड़े लूप में हवाई करतब दिखा सकते हैं किसके कारण? तो अभिकेंद्र बल के कारण। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए, अभिकेंद्र बल के कारण। नेक्स्ट है, रॉकेट की गति पर कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू होता है? तो देखिए रॉकेट की गति की अगर बात करें ना तो रॉकेट की गति पर कौन सा संरक्षण सिद्धांत है जो कि लागू होता है? तो याद रखिएगा संवेग का संरक्षण सिद्धांत, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे दुर्बल अम्ल कौन सा है? तो देखिए ये जो अम्ल है सारे, इनमें से सबसे दुर्बल अम्ल कौन सा है? तो यहाँ आपको ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है बेंजोइक अम्ल। तो साथियों ये जो बेंजोइक अम्ल है इन सभी से दुर्बल अम्ल होता है। तो करेक्ट आएगा option number A, benzoic acid. अगला है, आवृत्ति बीजी पौधों की पत्तियों में कितने प्रकार की शिरा रचना होती है? तो देखिए आवृत्ति बीजी यानी एंजियोस्पर्मिक जो प्लांट्स होते हैं पौधे, उनकी पत्तियों में इनमें से कितने प्रकार की शिरा रचना यानी वेनेशन होती है? तो याद रखिएगा एंजियोस्पर्मिक यानी आवृत्ति बीजी पौधों में कुल दो प्रकार की दो प्रकार की शिरा रचनाएं होती है। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, दो प्रकार की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, असंतृप्त यौगिक के दहन के दौरान किस रंग की लौ देखी जाती है? यानी जब असंतृप्त यौगिक जलता है तो किस प्रकार का लौ उत्पन्न होता है, किस कलर का? तो याद रखिए पीले कलर का, पीला, ऑप्शन नंबर ए पीली लौ। अगला क्वेश्चन है, स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को किस नाम से जाना जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो भाई देखिएगा स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को यांत्रिक ऊर्जा कहा जाता है साथियों, मैकेनिकल एनर्जी, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा। अगला है, समूह सत्रह का सबसे कम अभिक्रियाशील मूल तत्व कौन सा है? तो आवर्त सारणी का जो सत्रहवां समूह है उसका सबसे कम अभिक्रियाशील मूल तत्व कौन सा है? तो करेक्ट आएगा आयोडीन, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला है, किसी माध्यम की प्रकाश को परावर्तित करने की क्षमता को इनमें से किसके द्वारा भी व्यक्त किया जाता है? तो देखिए किसी माध्यम की प्रकाश को परावर्तित करने की क्षमता को किसके द्वारा? तो प्रकाश घनत्व के द्वारा भी व्यक्त किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। अगला, वर्गीकरण के विभिन्न पदानुक्रमों में किस समूह में अधिकतम समान लक्षणों वाले जीवों की संख्या सर्वाधिक है?
तो वर्गीकरण के विभिन्न पदानुक्रमों में वह कौन सा समूह है जिसमें अधिकतम समान लक्षण वाले जीवों की संख्या होती है? तो याद रखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों जगत यानी किंगडम में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा किंगडम। आगे देखिए नेक्स्ट है, ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत के एक उदाहरण की पहचान करें, यानी इनमें से कौन सा ऊर्जा का एक पारंपरिक पारंपरिक स्रोत है? तो करेक्ट आएगा प्राकृतिक गैस। ऑप्शन नंबर ए में आपको प्राकृतिक गैस दिख रहा है जो कि ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत होता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बहुविखंडन के द्वारा इनमें से कौन एक साथ अनेक संतति कोशिकाओं में विभाजित होता है? तो बहुविखंडन के द्वारा साथियों बात करें अगर प्लाज्मोडियम की ना, देखिए प्लाज्मोडियम जो है एक साथ अनेक संतति कोशिकाओं में विभाजित होता है, तो करेक्ट आएगा प्लाज्मोडियम। अगला है, जब एक धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करती है तो क्या बनता है? तो देखिए जब एक धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करती है तो वह धात्विक हाइड्रोक्साइड को बनाता है। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी धात्विक हाइड्रोक्साइड। अगला है, लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो लाल रक्त कणिकाओं की बात करें तो ये अस्थि मज्जा यानी बोन मेरो में उत्पन्न होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी अस्थि मज्जा राइट है। अगला क्वेश्चन है, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? साथियों देखिए चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो हिप्पोक्रेटस को। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी हिप्पोक्रेटस। अगला क्वेश्चन है, मूल निवेश निर्गम प्रणाली कंप्यूटर में क्या विद्यमान रहती है? तो मूल निवेश निर्गम प्रणाली कंप्यूटर में क्या विद्यमान रहती है? तो याद रखिए करेक्ट आएगा यादी, देखिए यादृच्छिक अभिगम स्मृति में। ठीक है, मूल निवेश निर्गम प्रणाली कंप्यूटर में कहाँ पर यह मौजूद होता है? तो यादृच्छिक अभिगम स्मृति में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मकान में दो बल्ब लगे हैं। ध्यान से इस क्वेश्चन को समझिए। एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, उनमें से एक जो है दूसरे से अधिक प्रकाश देता है, तो निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए साथियों कम प्रकाश वाले बल्ब में रेजिस्टेंस अधिक है। ठीक है, जिस बल्ब में कम प्रकाश दे रहा है इसका मतलब यह है कि उसका रेजिस्टेंस जो है वो अधिक है, और जिसमें अधिक प्रकाश दे रहा है उसका रेजिस्टेंस कम है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी केवल सही कथन है, तो यही आपका राइट आंसर होगा। अगला है, परितंत्र की सही परिभाषा क्या है? तो भाई परितंत्र का सही परिभाषा है वातावरण के साथ जीवों का समुदाय जिसमें वे रहते हैं। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता तो उसका दृष्टि में कौन सा दोष होगा? तो देखिए यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है तो इसका मतलब यह है कि उसकी दृष्टि में कौन सा दोष है? तो भाई निकट दृष्टि दोष है। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी।
पित्त कहाँ जमा होती है? तो साथियों देखिए, पित्त की अगर बात करें ना तो ये पित्ताशय में जमा होती है। ऑप्शन नंबर ए पित्ताशय याद रखना। अगला है, किस प्रक्रम में वेनेडियम पेंटाऑक्साइड को एक उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो वह कौन सा प्रक्रम है जिसमें वेनेडियम पेंटाऑक्साइड को एक उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? याद रखिए संस्पर्श प्रक्रम में। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति को क्या कहते हैं? याद रखना, मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति को एनीमिया बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए एनीमिया। अगला है, एक एबोनाइट की छड़ को बिल्ली की खाल से रगड़ते हैं तो एबोनाइट की छड़ क्या होगा? तो देखिए, जब हम एक एबोनाइट की छड़ को बिल्ली की खाल से रगड़ते हैं तो वह जो एबोनाइट का छड़ है वह धनावेशित हो जाती है। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी, धन आवेशित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो साथियों देखिए, वायु में ध्वनि की चाल की अगर बात करें तो ये 332 मीटर पर सेकंड होती है। याद रखना 332 मीटर पर सेकंड। अगला क्वेश्चन है, गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को क्या करते हैं? तो भाई देखिए, गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को हमेशा एक साथ बनाए रखते हैं। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किसका उपयोग ऊंचाई मापने के लिए होता है? तो साथियों यहाँ पर आपको अल्टीमीटर दिख रहा है, तो अल्टीमीटर का प्रयोग तो हम ऊंचाई मापने के लिए करते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, चश्मा प्रयुक्त करने वाले व्यक्तियों को सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किस प्रकार करना चाहिए? मान लेते हैं कोई एक व्यक्ति है जो चश्मा का प्रयोग करता है, बिना चश्मे का उसको सही से दिखाई नहीं देता है, और वह सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करेगा तो किस प्रकार करेगा? तो भाई जाहिर सी बात है कि उन्हें चश्मा पहने रहना चाहिए। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। आधुनिक कंप्यूटरों का लघु उपकरण संभव हो सका है निम्न में से किसके प्रयोग से? तो देखिए, पहले के जो कंप्यूटर होते थे काफ़ी बड़े बड़े होते थे, और अभी देखते हो ना छोटा सा हो, बिल्कुल छोटा हो गया है। यह किसके कारण संभव हो सका है? तो करेक्ट आएगा छोटे छोटे चिप के कारण, यानी समाकलित परिपथ चिप के कारण। करेक्ट है option number B. Dirty bomb के बारे में कौन सा कथन सही है? तो देखिए, डर्टी बम की अगर बात करें तो इसके बारे में कौन सा कथन सही है? तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, यह रेडियोधर्मिता फैलाने वाला काल्पनिक बम है, सही है ये। यह आतंकवादियों के द्वारा उपयोग किया जाता है, यह भी सही है। इसके निर्माण के लिए यूरेनियम एवं प्लूटोनियम की आवश्यकता पड़ती है, यह भी सही है। यानी ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी सही है डर्टी बम के बारे में। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम आपसे पूछा जा रहा है, तो देखिए ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ सी एल टू और इसका रासायनिक नाम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो करेक्ट आएगा option number A calcium oxychloride. इसको कैल्शियम हाइपोक्लोराइड के नाम से भी जानते हैं, याद रखना। कौन सा घटक है जो मूत्र का अपसामान्य घटक है?
तो साथियों देखिए इनमें से कौन सा घटक मूत्र का अपसामान्य घटक है? तो भाई कीटोन निकाय करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी कीटोन निकाय। हेरोइन का रासायनिक नाम क्या होता है? तो हेरोइन का रासायनिक नाम होता है मॉर्फिन डाइएसीटेट, याद रखिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। इंसुलिन हार्मोन परिवर्तित करता है किसमें? तो देखिए जो इंसुलिन हार्मोन होता है ना, ये ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में। अगला क्वेश्चन है इथिलीन अणु की आकृति कैसी होती है? तो साथियों देखिए इथिलीन अणु जो होता है ना, उसकी आकृति कैसी होती है? तो भाई समतलीय होती है, याद रखिए ऑप्शन नंबर ए समतलीय। अगला क्वेश्चन है सुनार का वाट किस पौधे के बीज होते हैं? तो भाई सुनार का जो वाट होता है ना, ये एवरस प्रिकेटोरियस, याद रखिएगा सुनार का वाट किस पौधे के बीज होते हैं? तो एवरस प्रिकेटोरियस के। आगे देखिए आलू में होने वाले उत्तरभावी अंगमारी रोग के लिए उत्तरदायी कवक कौन सा होता है? यानी आलू में जो रोग होता है ना, उत्तरभावी अंगमारी रोग, ये किस कवक के कारण होता है? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, पाइटो, देखिए पाइटोथेरा इन्फेस्टेंस के कारण, करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी। अगला नीला थोथा का रासायनिक सूत्र क्या होता है साथियों? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो देखिए नीला थोथा का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है copper sulphate with five H two O, ठीक है, option number D C U S O four with five H two O. Typhoid पैदा किया जाता है किसके द्वारा? तो टाइफाइड की बात करें तो ये साल्मोनेला टाइफी के द्वारा पैदा किया जाता है, करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से शुष्क बर्फ कौन सा होता है? तो देखिए सूखा बर्फ किसको बोलते हैं? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला है एक वर्णांध पुरुष व सामान्य महिला की संतानों में पुत्रों में वर्णांध होने की संभावना कितनी होगी? यानी एक पुरुष है जिसको कलर ब्लाइंडनेस है और जो उसकी पत्नी है वो बिल्कुल सामान्य है, उसको कोई भी बीमारी नहीं है, तो उनके जो पुत्र होंगे उसमें कलर ब्लाइंडनेस होने की संभावना कितनी होगी? तो जीरो प्रतिशत, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। आप बोलोगे सर ये तो एक आनुवांशिक रोग है तो फिर क्यों नहीं होगा? तो देखो ये होता किसको है, मान लेते हैं पुरुष को कलर ब्लाइंडनेस है, महिला सामान्य है, तो भाई किसको होगा? तो याद रखना इन दोनों की जो पुत्री होगी ना, पुत्री उसके पुत्रों को, ठीक है, यानी जो इनको नाना नानी बोलेंगे, पुत्र को नहीं होगा, पुत्री के पुत्रों को होगा, याद रखना, यानी नाती को। चलिए आगे देखिए, एक सामान्य चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं किस प्रकार होनी चाहिए? तो साथियों देखिए एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होनी चाहिए, ऑप्शन नंबर डी यहाँ करेक्ट होगा। एम आई सी आर के क्या तात्पर्य हैं?
तो एम आई सी आर के क्या तात्पर्य हैं, यानी एम आई सी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? तो याद रखिएगा magnetic ink character reader. Correct आएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मुक्त रूप से अपने गुरुत्व केंद्र पर आलंबित चुंबकीय सुई क्षितिज के साथ जो कोण बनाती है उसे क्या कहते हैं? तो देखिए, मुक्त रूप से अपने गुरुत्व केंद्र पर आलंबित चुंबकीय सुई क्षितिज के साथ जो कोण बनाती है उसे नमन कोण बोलते हैं। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, नमन कोण। नेक्स्ट है, टैकियॉन से क्या तात्पर्य है? तो साथियों देखिए, टैकियॉन, टैकियॉन क्या होता है? तो ये प्रकाश गति से तीव्र गति वाले कण होता है, यानी प्रकाश की गति से भी तीव्र गति वाले जो कण होते हैं उसको टैकियॉन बोलते हैं। करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। आज की इस क्लास में मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस कराए विज्ञान के, साइंस के। अब क्वेश्चंस कैसे थे आप हमें कमेंट बॉक्स में बता देना। इस वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर करना। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।